Hello everyone, greetings of the day, welcome back to the channel. मैं हूं Dr. Sahil Roy और आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel aucommercescholar में। दोस्तों उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Primary functions of money. दोस्तों हम money and banking BCom first year का कवर कर रहे हैं। ये आपकी यूनिवर्सिटी, किसी भी यूनिवर्सिटी में बीकॉम फर्स्ट ईयर में पढ़ाया जाता है और जिसमें आज हम मनी के प्राइमरी फंक्शंस की बात करेंगे। दोस्तों जो मनी के फंक्शंस हैं वो बेसिकली तीन पार्ट में कैटेगराइज्ड हैं। पहला होता है प्राइमरी फंक्शन, दूसरा होता है सेकेंडरी फंक्शन, तीसरा होता है कंटिंजेंट फंक्शन। हम हर एक फंक्शन के ऊपर एक सेपरेट वीडियो लेकर के आएंगे। जैसे आज का जो टॉपिक है हमारा प्राइमरी फंक्शंस के ऊपर है, अगला जो होगा वो हमारा सेकेंडरी फंक्शंस के ऊपर होगा। दोस्तों अगर आपने हम अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको मालूम है क्या करना है, और प्लीज़ हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि इस क्लास के बाद इसका पीडीएफ हम वहाँ पे ज़रूर से शेयर करेंगे। दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं Primary functions of money. जैसे कि आप सभी देख पा रहे हैं कि जो Primary function of money है इसे मेन फंक्शन ऑफ मनी भी कहा जाता है या basic फंक्शन ऑफ मनी भी कहा जाता है या फंडामेंटल functions of money भी कहा जाता है। Primary function of money में दो फंक्शंस आते हैं, मेन फंक्शन भी दो ही है जो मेजर फंक्शन है, और ये बेसिक या फंडामेंटल फंक्शंस भी कहलाते हैं। आइए इनको एक एक करके समझते हैं। हमारा सबसे पहला फंक्शन है meadium of exchange. आइए इसको डिटेल में समझते हैं। इन्होंने सबसे पहला पॉइंट कहा है कि this may be considered as the most basic function of money. जो meadium of exchange है ये सबसे ज्यादा basic function of money है। मतलब अगर आपसे कोई फंक्शन ऑफ मनी की बात करें तो आपको सबसे पहले कहना है meadium of exchange, उसके बाद आप बोलेंगे measure of value. सबसे पहले आपको क्या बोलना है, medium of exchange. What is the, what are the functions of money सवाल पूछा जाएगा तो सबसे पहले आप क्या बोलेंगे, meadium of exchange. फिर आप दूसरा फंक्शन बताएंगे प्राइमरी फंक्शन में, measure of value. तो इन्होंने कहा कि this may be considered as the most basic function of money. आगे कह रहे हैं कि money has the quality of general acceptability. भैया आप हमको कितना भी पैसा दो हम मना नहीं करेंगे, या हम आपको कितना भी पैसा दें आप मना करने वाले हो क्या, है ना। रिश्तेदारों के यहाँ जब जाते हैं, रिश्तेदार आते हैं जब वो जाने लगते हैं, बट बचपन में तो लिफाफा मिलता था बर्थडे के टाइम, ठीक है। जब रिश्तेदार जाने लगते हैं तो मन करता है ना थोड़ा और पैसा दे दे या कोई पैसा दे दे, मतलब समझते हैं कि नहीं, बचपन में तो मिलता है, अभी तो पता नहीं, तो सब बड़े हो गए। तो इन्होंने कहा कि money has a quality of general acceptability, पैसे को कोई मना नहीं करता, ठीक है। तो मनी की एक बेसिक क्वालिटी क्या है कि इसको हर कोई इंसान एक्सेप्ट कर लेता है गुड्स और सर्विसेज के बदले में, ठीक है। तो ये मनी की एक खासियत है कि हर एक इंसान इसको पसंद करता है, एक्सेप्ट करता है। आगे उन्होंने कहा कि as such all exchanges takes place in the terms of money. तो इन्होंने कहा कि meadium of exchange में बेसिकली क्या होता है कि जो भी एक्सचेंज किया जा रहा है वो मनी के टर्म्स में किया जा रहा है। दोस्तों इसको समझने से पहले थोड़ा और पीछे जाते हैं, हम बात करते हैं बार्टर एक्सचेंज की। आप सभी जानते हैं कि बार्टर एक्सचेंज क्या होता है, जहां पे गुड्स या सर्विसेज के बदले में हम क्या एक्सचेंज करते थे? गुड्स या सर्विस, मतलब गुड्स के बदले में गुड्स या सर्विसेज एक्सचेंज होगा या सर्विसेज के बदले में गुड्स या सर्विसेज एक्सचेंज होगा। This is barter exchange. अब हम क्या करते हैं कि मीडियम ऑफ एक्सचेंज में एक तरफ से गुड्स या सर्विसेज देते हैं, दूसरे तरफ से आपको क्या मिलता है? मनी। आप समझ रहे हैं? तो इन्होंने कहा कि as such all exchanges takes place in the terms of money, सारे के सारे एक्सचेंज होंगे मनी के टर्म्स में। आगे कह रहे हैं जो मेन डिफिकल्टी थी बार्टर एक्सचेंज की was the lack of double coincidence of wants. ठीक है, तो ये जो डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स, ये तो आप जानते हैं ना, बार्टर एक्सचेंज में डिफिकल्टी थी कि भाई lack of double coincidence of wants का मतलब जो चीज मेरे पास है उसकी आपको जरूरत नहीं है, तो मैं एक्सचेंज कैसे करूं? आप समझ रहे हैं? अगर जो चीज मेरे पास है और जो चीज आपके पास है, हम दोनों को एक दूसरे के सरप्लस चीजों की जरूरत है, मतलब मेरी चीज आप ले लीजिए, आपकी चीज की जरूरत मुझे, आप मुझे दे दीजिए, तो ये तो डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स हो गया। लेकिन जो चीज मेरे पास एक्सेस में वो आपको चाहिए नहीं, लेकिन जो चीज आपके पास है वो मुझे चाहिए, तो भाई मेरी चीज जब आप लेंगे नहीं तो अपनी चीज तो आप मुझे देंगे नहीं, तो एक्सचेंज नहीं हो पाएगा। तो that was lack of double coincidence of wants. ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, बहुत ज्यादा आगे पीछे मैंने बोल दिया। इन्होंने बोला कि जो मेन डिफिकल्टी थी बार्टर एक्सचेंज की वो ये थी कि मुझे आपकी गुड्स एंड सर्विसेज चाहिए, लेकिन जरूरी नहीं है कि आपको मेरे गुड्स एंड सर्विसेज चाहिए, तो एक्सचेंज तो हो ही नहीं पाता, तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम था। तो इन्होंने आगे कहा कि it was on account of the difficulties and inconveniences of barter that money came into existence. तो ये जो बार्टर सिस्टम का इनकन्वीनियंस था या डिफिकल्टी थी, जो प्रॉब्लम था, इसके बदौलत बार्टर एक्सचेंज की इन प्रॉब्लम्स की बदौलत मनी एग्जिस्टेंस में आया, ताकि इन प्रॉब्लम्स को ओवरकम किया जा सके। आगे कह रहे हैं in modern money exchange system the prices of goods and services are expressed in the terms of money. बिल्कुल सही बात है, जो मॉडर्न मनी एक्सचेंज सिस्टम है उसमें जो भी गुड्स एंड सर्विसेज है उसकी जो भी कीमत है वो किन के टर्म में एक्सप्रेस की जाती है? मनी के टर्म में एक्सप्रेस की जाती है। Since money is generally acceptable, जो पैसा है जनरली एक्सेप्टेबल है, everyone accepts it it in exchange for goods and services and utilizes it for purchasing goods and services of his choice. सबसे इंपॉर्टेंट ये लास्ट लाइन है। इन्होंने कहा क्योंकि मनी जो है वो जनरली एक्सेप्टेबल है, तो सारे के सारे लोग everyone accepts it in exchange for goods and services. ठीक है, हर एक इंसान गुड्स या सर्विसेज के बदले में इसे एक्सेप्ट करता है। जैसे मैं एक टीचर हूँ, ठीक है, मैंने अपनी सर्विसेज दी, आपने बदले में मुझे फीस दिया, समझिएगा, ठीक है। अब ये जो फीस का पैसा आया मनी के फॉर्म में मेरे पास, ठीक है, इसको मैं यूटिलाइज करूंगा, ये last line, utilizes it for purchasing goods and services of his own choice. इसे मैं अपनी चॉइस के गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज करने में खर्च करूंगा। आप बात समझ रहे हैं? तो ये था हमारा मीडियम ऑफ एक्सचेंज। अब बात करेंगे हम measure of value की।
Measure of value में सबसे पहला पॉइंट कहा गया है कि the second important function of money is that it measures the value of goods and services. जो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है वो है measure of value. मनी का जो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है वो है measure of value, क्योंकि ये मेजर करता है वैल्यू। किसकी वैल्यू? गुड्स और सर्विसेज की वैल्यू। ठीक है, एक डॉक्टर है जिसकी फीस पचास रुपए है, एक डॉक्टर है जिसकी फीस पांच सौ रुपए है, एक डॉक्टर है जिसकी फीस पच्चीस सौ रुपए। भाई बड़ी बड़े मल्टीनेशनल, मल्टीनेशनल क्या बोल रहा हूं मैं, आ, मतलब मेट्रोपॉलिटन सिटीज में बड़े बड़े डॉक्टर्स की फीस ढाई ढाई हजार बिल्कुल हो सकती है, क्यों नहीं हो सकती है, ठीक है। और हमारे घर के बगल में जो मोहल्ला क्लिनिक है वहां पे पचास रुपया लगता है, ठीक है, थोड़े बड़े डॉक्टर के पास चले जाइए पाँच सौ रुपया, उससे बड़े, तो ये डॉक्टर भी वही, पेशेंट भी वही, बीमारी भी वही, फीस अलग अलग क्यों? क्योंकि आप स्पेशलिटी के बेसिस के ऊपर, नॉलेज एक्सपीरियंस के हिसाब से आप किसी की सर्विसेज के बदले में उसकी सर्विसेज उतनी वैल्यूएबल है कि आप उसे मेजर कर रहे हो पैसे के टर्म्स में और उसको उसकी आप उतनी फीस दे पा रहे हो। आप मेरी बात समझ रहे हैं? कहने का मतलब ये है कि जो दूसरा इंपॉर्टेंट फंक्शन है ना मनी का, वो मेजर ये करता है गुड्स की क्या कीमत है। अगर आपको लगता है ये, ये इसकी ज्यादा कीमत है, अगर एक बर्गर पांच हजार में मिलने लगे, खाएंगे आप? नहीं खाएंगे आप, पांच हजार बहुत ज्यादा है। अभी पांच हजार रुपये में हम साल भर बर-, बर्गर खा सकते हैं, ठीक है। एक फ्रूटी जो है वो पंद्रह हजार रुपए की मिलने लगे, आप खाएंगे? खरीदेंगे? नहीं खरीदेंगे, ठीक है। एक पेन आपको ढाई हजार रुपये में मिले, आप कभी खरीदेंगे? नहीं खरीदेंगे। पढ़ाई लिखाई छोड़ देंगे, खरीदबे नहीं करेंगे, क्योंकि आपको मालूम है कि ये उसकी वैल्यू नहीं है। तो हम नॉर्मली क्या करते हैं कि गुड्स एंड सर्विसेज को मनी के टर्म्स में, उसकी वैल्यू के टर्म्स में उसे मेजर करते हैं। तो this is measure of value. On the other words, in other words, the uh, prices of goods and services are expressed in the terms of money. जो प्राइसेस हैं, जो कीमतें हैं गुड्स या सर्विसेज की, वो मनी के टर्म्स में एक्सप्रेस की जाती है। तो आगे कह रहे कि money is thus looked upon as a collective measure of value. तो मनी को कलेक्टिव मेजर ऑफ वैल्यू के तौर पे देखा जाता है, क्योंकि आप हर एक गुड्स या सर्विसेज को मनी के टर्म्स में मेजर करते हो कलेक्टिवली। आपको चारों तरफ जो भी आपके आसपास जो भी चीजें आप देख रहे हैं, वो आपने किस कोई ना कोई प्राइस दे करके, पैसा दे करके खरीदा होगा, तो उसकी कुछ ना कुछ वैल्यू रही होगी, तभी उतना वैल्यू आपने दे करके उसे खरीदा होगा। तो यही कहा गया है कि दस sorry money is thus looked upon as a collective measure of value. आगे कह रहे हैं since all values are expressed in money, so it is easier to determine the rate of exchange between the various types of goods and services. Because there is no single commodity, then in the terms of which all the values are, were measured. मतलब समझिएगा, इन्होंने कहा कि क्योंकि सारी की सारी चीजें मनी के फॉर्मेट में हम क्या करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं, मनी की टर्म्स में हम सारी चीजों की वैल्यू एक्सप्रेस करते हैं, तो ये बहुत आसान हो जाता है कि हम गुड्स एंड सर्विसेज के रेट्स, जो अलग-अलग गुड्स या सर्विसेज है उसके रेट्स को हम डिटरमाइन कर सकें। आप टूथब्रश खरीदते हो, टूथपेस्ट खरीदते हो, साबुन खरीदते हो, तो अलग-अलग कंपनीज के अलग-अलग साबुन है, टूथपेस्ट है, तो आप डिटरमाइन कर पाते हो ना मॉनेटरी टर्म्स में कि भाई मुझे ये चाहिए, इतने प्राइस में मिल रहा है, मुझे ये चाहिए। इस हिसाब से सर्विसेज भी ट्रेन में एसी फर्स्ट में या जनरल डब्बे में या स्लीपर डब्बे में जाना एक ही जगह है, ट्रेन एक ही जगह लेके जा रही है, लेकिन क्योंकि सर्विसेज है उसे हम मनी के टर्म्स में हम क्या करते हैं, उसकी वैल्यू को एक्सप्रेस करते हैं, तभी हम उस चीज को खरीद पाते हैं। क्योंकि मनी को छोड़ करके कोई और ऐसी सिंगल कॉमोडिटी नहीं है जो हर एक चीज को मेजर कर सके। अब मनी को छोड़ करके और कोई चीज है जो मनी के टर्म्स, मतलब कोई एक ऐसी चीज है मनी को छोड़ करके जो हर एक चीज की वैल्यू बता सके, कोई, कोई भी ऐसी चीज नहीं है, कोई कॉमोडिटी नहीं। तो मनी एक इकलौती ऐसी चीज है जो हर एक गुड्स या सर्विसेज की वैल्यूएशन हम मनी में कर सकते हैं। लास्ट में कह रहे हैं कि money also serves as a unit of account. Money जो है वो unit of account, unit of account का मतलब क्या होता है, जैसे इंडिया में रुपीज है, अकाउंटिंग किसमें होती है, अमेरिका में डॉलर है, इंडिया में रुपीज है, अमेरिका में डॉलर है, तो this is unit of account जिसे आप, अ, अकाउंट को मेजर कर सकें। ठीक है दोस्तों, आई होप एंड बिलीव कि ये जो Primary functions of money थे, जिसमें दो हमारे प्राइमरी फंक्शन थे, पहला meadium of exchange, दूसरा measure of value, सिर्फ दो ही लिखने हैं आपने क्योंकि दो ही होते हैं। ठीक है, आपको क्लियर हो गया होगा। अगले वीडियो में हम जानेंगे what are the secondary functions of money. On this note, thank you so much for watching this video. Have a good day and all the best for your examination. God bless you all.